नमस्कार दोस्तों, Surendra Help चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ज़मीन का पुराना नक्शा अपने मोबाइल से ओरिजिनल कैसे निकालते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों इससे पहले मैं एक वीडियो अपलोड किया था YouTube पर, जो कि उसमें बताया था जो ज़मीन का पुराना नक्शा अपने मोबाइल से कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों उस साइट पर बहुत ऐसे मौजा का नाम नहीं जोड़ा गया था और बहुत सा ज़िला का भी नाम नहीं जोड़ा गया था, लेकिन इस साइट से आप अपने मौजा का, सभी मौजा का नाम देख सकते हैं और सभी ज़िला का भी नाम देख सकते हैं। और इस साइट से आप ओरिजिनल jamin ka naksha पुराना आप निकाल सकते हैं। जिस तरह से आप देखे होंगे अमीन के पास ओरिजिनल नक्शा, उसी तरह से आप अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और किस प्रकार से ज़मीन का पुराना नक्शा अपने मोबाइल से निकालते हैं इसके बारे में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो चलिए इसको मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद अब आपके सामने में इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च में टाइप करना है D D L R S dot Bihar dot gov dot in लिख करके और इसको सर्च कर देना है। दोस्तों इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना सर्च में लिख करके इसको सर्च कर देना है। देने के बाद दोस्तों अब आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं ये बिहार सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट है, directorate of land record and survey government of Bihar, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पहले मैं एक वीडियो अपलोड किया था जिस जिसमें मैं आपको यहाँ से निकालने के लिए बताया था, ठीक है। तो ये वाला में बहुत सारा मौजा का नाम, बहुत सारा ज़िला का नाम नहीं जोड़ा गया है। और यहाँ पर एक लिंक है, देख सकते हैं, door step delivery of revenue maps, ठीक है। तो ये, ये वाला जो लिंक है इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर में क्लिक कर देते हैं। दोस्तों इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद देख सकते हैं ये नया लिंक आया है, ठीक है, नया वेबसाइट है। और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय बिहार। और यहाँ पर देख सकते हैं राजस्व नक्शों की डोर स्टेप डिलीवरी सेवा। और इसके माध्यम से आप अपना एड्रेस पर ज़मीन का ओरिजिनल नक्शा मंगवा भी सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर एरिया टाइप है, ठीक है। तो इसके ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ पर एक है रूरल और एक है म्यूनिसिपल। तो अगर आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो नीचे वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर में क्लिक करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो रूरल को सेलेक्ट करना है। तो चलिए gaon ka naksha kaise निकालते हैं। उसके बाद में यहाँ पर मैप टाइप है, ठीक है, तो इसको सी एस रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिहार में जितना भी डिस्ट्रिक्ट का नाम है ये सारा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो भी आपका ज़िला का नाम है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर थाना नंबर को सेलेक्ट करना है, तो थाना आपका कहाँ पर पड़ता है तो उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर मौजा वार्ड, ठीक है, तो इसके ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ पर देख सकते हैं उस ज़िला में जितना भी मौजा है ये सारा नाम यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आप अपना मौजा का नाम इस तरह से खोज सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर भी है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस तरह से नीचे करते हैं और यहाँ पर है, इसको सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाता है, एक है सर्च मैप और नीचे वाला है ट्रैक योर ऑर्डर। तो आपको सर्च मैप के ऊपर में क्लिक करना है। सर्च मैप के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपके सामने में यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में आ गया है map C S district revenue revenue village और क्लिक एंड व्यू मैप, और यहाँ पर देख सकते हैं सीट नेम। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर जो है ये वाला बॉक्स इसको टिक आउट कर देना है। टिक कर देने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ये जो है येलो कलर में एक और नीचे में दो, तो आपको क्या करना है, फर्स्ट वाला पर क्लिक करना है एक नंबर पर। एक नंबर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद नीचे में देख सकते हैं view view your map here, यानी आपका जो ज़मीन का पुराना नक्शा है आपके सामने में इस तरह से खुल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ज़िला का नाम, मौजा का नाम, थाना नंबर सारा कुछ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और इसी तरह से आप अमीन के पास भी देख सकते हैं, ऐसा ही नक्शा उसके पास होगा, ठीक है। ये ओरिजिनल नक्शा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा जूम करके आप यहाँ पर नंबर भी देख सकते हैं। तो सारा नंबर आपको दिखाई देगा जो कितना प्लॉट बना हुआ है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नक्शा के चारों तरफ में कौन सा गांव है उसका नंबर और नाम मिल जाएगा, ठीक है। पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद ये साइड में ए, इस चिन्ह का मतलब क्या होता है यहाँ पर देख सकते हैं, संकेत चिन्ह में ये चिन्ह का मतलब क्या होता है। और मशहूर नाम यहाँ पर दिया गया है, थाना नंबर, जिला, राजस्व थाना और बाउंड्री कमिश्नर नंबर, ये सारा कुछ मिल जाएगा। और यहाँ पर किस सन का ये जम नक्शा है ये सारा कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। ये फर्स्ट वाला पर क्लिक किए हैं, उसके बाद इसको बैक करते हैं और ये कितना सीट में बना हुआ है तो नीचे में जो है दो नंबर इसके ऊपर में क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने फिर से नक्शा खुल के आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये यहाँ पर कितना सीट में बना हुआ है, ठीक है।
तो यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर देख सकते हैं और ये नक्शा को आप ऑनलाइन ऑर्डर करके अपना एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको मंगवाना है तो यहाँ पर ऐड टू कार्ट के ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सारा जानकारी फिल करना है। एड टू कार्ट के ऊपर में क्लिक करने के बाद नीचे में देख सकते हैं प्रोसीड का ऑप्शन है। प्रोसीड के ऊपर में क्लिक करने के बाद अब आपके सामने में यहाँ पर कितना चार्ज लगेगा ये नक्शा मंगवाने के लिए, यहाँ पर देख सकते हैं सीट चार्ज डेढ़ सौ रुपया और कंटेनर चार्ज पैंतीस और पोस्टल चार्ज एक सौ रुपया, कुल मिलाकर के दो सौ पचासी रुपया लगेगा। तो आप अपना एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं। यहाँ पर नाम भरना है, email ID, phone number, country, ठीक है, और पिन कोड और एड्रेस का पता और चेक आउट करना है और पैसा पेड करना है, ठीक है। इसके माध्यम से ज़मीन का पुराना नक्शा अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप ज़मीन का पुराना नक्शा ओरिजिनल आप निकाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।